नमस्वार दोस्तों आप शबी का बहुत बहुत शौगते दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं एक और दो मई के आपके राशी के महाराशी फल के बारे में शबसे पहले दोस्तों जिनका भी अश्मी बर्तिदे है या फिर एनोर्सरी है आप शबी को मेरे तरब शे देर शारे शुब काम नाए आप दिन्दों ने राध चोगनी तरह के करें दोस्तों या मई मा के पहले दो दिन आप शबी के लिए केश होए तो धोंगे एश्मी गर्हों की से तिकेश होंगी क्या क्या योग बनेंगे और शबी का शर आपकी राश्य पर क्या होगा किनिकिन चीज़ों को लेकर या शमी आपको शार दुन होगा और आकर कौन-कौन शेकारी आपके लिए बागि शालिश चाह पदोंगे दोस्तों याश्मे आपका लव लाइप के शरिएगा स्वास्त के सरेगा के रिड़ के शरीगा दोसों ने पहले दो दुनों में आपका पार्विर जोन के शरीगा आरते सिती और धन को लेकर इसे दियां के शुर्ट दोंगे इन्हों शबी की महत्पून जान कर देंगे तो दोसों वीडियो को बिल्कुल ही मिशना करें और कर and all points ने तो अधों बात करते हैं जान लेता हैं पहले गरों के इसे वारे में सबसे पहले दूसों एक मैई की बाद करें तो दोस्तों इस दिन रभी बार का दिन हएगा शुकल पसकी प्रतिफातित की रेगी और बहुत्त रहेगी और दोस दिन भरणी नाम का नच्छत भी करेंगे करेंगे दोस्टों दित्यान रहें आप महत्मुन कारें ना करें को दोसुन आशाम में रहेगा करें तो दोस्तों दिन शौ मौर के दिन होगा शौ उल्पास की दूतियाती ती रहेगी और दोस्तों दिन करिद का नाम का नश्यत रहेगा मैं दोस्तों दिन योग की बात करें तो शौबा के नाम की उपरांती शौबा नाम का शुबुक रहेगा राहू कलके शौबा के साथ बचकर 33 मुच्छ लेकर शुबा के 9 बचकर 10 मिन रहेगा दोस्तों चनल माई दिन बरिश्वर राशी पर इस रंजार करेंगे तो आई दोस्तों बात करते हैं दोस्तों की जातकों को भी अच्छा मुनफ़ा मिल सकता है जिनके चलते आपको आर्थिक लाप भी होगा आपके खर्चों में ब्रिद्दी देखी जाएगी दोस्तों यश्च में आप वहां आदि की खरिदारी भी कर सकते हैं जिसे देख आपको शुगून के अनुबोती भी होगी वे दोस्तों ये अगर आपकी नेगेटिव के लिएकर बात करें तो आपके पिता जी के जिवन में कई बड़े जो है बदलाव येश में आ सकते हैं आपके पिता का ट्रांसफर या नोकरी परिवरतन शंभव है जिससे चलते उन्हें दूर भी होना पड़ सकता है दोस्तों किसी नईदिकी रिस्तेदार के शाथ आपका जो है रिस्ता खराब हो सकता है सही संप्रेशन से आपको बहुत मदद मिलेगी वह दोस्तों इन दूनों में ये जो आपके लिए समय है बहुत ही जरूरी है कि आप अपने शोभाव और आजपास की चीजों का गहराई से विसलेशन करें कुछ लोगों और आत्तों से एक निस्सित दूरी बनाई रखें दूस्तों ताकि आप बुरी पस्तितियों से बाहर निकल सकें कारियों के साथ भावनों को संतुलित करना आपके विकास के लिए एक महत्पूर्ण चीज़ है अपने काम पर भावनों को हावी नो होने दें इनसे आपको काम करने में काफी असानी होगी वहें दूस्तों यश्मे अगर आपकी करेर को लेकर बात करें तो दूस्तों यश्मे आपको काम करने के लिए कुछ विसेस, अधिकार और सवतंदरता मिल सकती है वह दोस्तों यश्ट में उच्पता धिकारी और बुजुर्ग वर्ग की जो है किरपाद रिष्टी यश्ट में आपको मिल सकती है यह जो समय है आपके शवी काम सरलता से संपन होने के समय है यश्ट में आप अपने कामों को सरलता से संपन होते हुए देख भी पाएंगे नोकरी वेफशाय के छेदर में पस्तितिया जो है अनुकुल यश्ट में रहेंगी वे दोस्तों यश्ट में आगर आपकी लव लाइफ को लेकर बात करें तो प्रेम जीवन के रिए यह जो समय है अनुकुल दिखाई दे रहे हैं हलांकि कारी यश्ट में कारी की अधिक्ता के चलते प्रेम जीवन में कमी जरूर रहेगी लेकिन दोस्तों आपके और आपके प्रेमी की बीच जो अच्छे ताल मिल के चलते आप दोनों इस कमी को दरकिनार करते हुए अपने रिष्टों को और मजबुती देंगे वे दोस्तों यह जो शमय है आपको अपने रिष्टों में कुछ बाधाबी नजर आएगा रिज्टों में ताजगी लाने के लिए आपको कुछ नया करने की यश्मे आफशता होगी वे दोस्तों इन समय अगर आपकी हेल्थ को लेकर बात करें तो यश्मे स्वास्त तो अच्छा रहेगा इसका पूरा आपको लाभ में मिलेगा क्योंकि यश्मे सहत के लिया से ठीक ढाक समय रहने की उमीद दिखाई दे रहे है वे दोस्तों इसमे अगर आपकी भागी शाली रंग की बात करें तो भागीशाली रंग रहेगा गुलाबी और भागीशाली अंक रहेगा छे दोस्तों य यशमे विप्रित लेंगी वक्तियों की तरफ अपना ध्यान केंदित करेंगे किसी के लिए अपने मन में कॉमल भावनाएं भी उदित होंगी दोस्तों पुराणे शंबनन नए मोड लेंगे, अथौ नए शंबन बनेंगे प्रंदू दोस्तों वह फरकिरिया धीमी गते से आगे बढ़ेंगी आप किसी को भोजन के रिए आमंतरन भी देंगे दोस्तों यह जो शमय है मोज मस्ती और आनंद करने का शमय होगा वह दोस्तों इन दिनों में अगर आपकी विति स्थिति यानि धन को लेकर बात कें तो आपकी रशनात्मक छमता यह में उबर कर शामने आएंगी इससे आपने कारी प्रणाली को बदल सकेंगे और आप काम के हर पहलू को आसानी से प्रबंदित भी यह में कर सकेंगे दोस्तों यश्मी अपने रशनात्मक रश को फिर से भरने के लिए शांसी बनते हुए मोके के अनुसर आप जो है अपने आपको ढाल लें वह दोस्तों इन दिनों में अगर आपकी पारिवरी जीवन की बात कें तो यह जो शमय है कुछ चिड़ चिड़े रहेंगे जिससे आपके लिए उन्मान लगाना कठीन होगा सत्र करें क्योंकि यह जो शमय हैं आपकी साथी को दिमागी रुप से चक रहा सकता है क्यों दोस्तों यह ऐस्त्र में अपने साथी से आप जोट करना चाहेंगे जिस काम को करने के लिए आप पिछले कापी शमय से सोच रहे थे आप उसके लिए कुछ स्वास के लिए कोई शमस्या नहीं है हलांकि आपको अपने स्वास को बिगड़ने से इसमें बचाना चाहिए आम तोर पर आप दिल से सोचते हैं लेकिन यह जो समय होगा आपका मन भी उतना ही शक्री होगा और आप चीजां के बारे में दिमाक्षी काम लेंगे दोस्तों यह जो समय है आपके लिए अनास्था लालाच और आस्तिक जिसे खराब बिमारियों से बचाएगा दोस्तों इस्तरासी के कुछ लोगों को जो है यह समय संतान प्रक्षे आर्थिक लाब होने की उम्मीद है यह समय आपको अपनी जो है संतान पर गर्व होगा जिने आप चाहत जो है उनके साथ उपारों का आप लेंदेन भी यह में कर सकते हैं आपकी यह में अच्छा रहेगा दोस्तों अपने पीरिक के कड़वे सब्दों की कारण आपका मूड भी यह में थोड़ा ख्राब सो हो सकता है वह दोस्तों इन दिनों में नई चीजों की सिखने की जो किनार महसुद कर सकता है जिसका इजहार शाम को होना मुम्किन है वह दोस्तों इन समयों में यह जो दिन है किसी एक भोजन में नमक नो खाए इसे जो प्रेम संबन अच्छे होंगी दोस्तों यह में आपको कौन से उपायों को करना चाहिए दोस्तों आपको बता दें कि यह पर द्यान दे आपके बहुश के लिए भाग शाले होंगी और शादी दोस्वों और यह अधिक जनकारें के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें वीडियो को अधिक लाइक करें और शेयर करें धन्यवाद